नमस्कार, आप सभी दर्शकों का live lagatar में स्वागत है। और जहां एक तरफ आज विशेष सत्र आहूत की जा रही है 1932 खतियान और 27% ओबीसी आरक्षण के विधेयक को पास करने के लिए झारखंड के जनहित में कार्य करने जा रही है सरकार, तो वहीं दूसरी ओर झारखंडी युवा लगातार विरोध प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं, अपनी मांगों को लेकर के सड़क पर मौजूद हैं। आप देख सकते हैं ये शिक्षा मंत्री के आवास के पास का ये पूरा दृश्य है। ठीक शिक्षा मंत्री के आवास के बाहर का ये दृश्य है, जहां पर CTET अभ्यर्थी लगातार ये मांग कर रहे हैं कि CTET को झारखंड में मान्यता देनी होगी। और साथ ही साथ इनका ये भी कहना है कि हम झारखंडी हैं, हम खतियानी हैं, जो भी आप प्रमाण मांगेंगे वो हम देने के लिए तैयार हैं। आज इन सभी अभ्यर्थियों ने शिक्षा मंत्री से एक बार फिर से मुलाकात की है। हम लोग इनसे बातचीत करेंगे आखिर क्या कुछ बातें हुई हैं शिक्षा मंत्री से, क्या कुछ बातें हुई हैं सूरज जी?
शिक्षा मंत्री सर से हम लोग मिले और शिक्षा मंत्री सर से वही जो बात हो करना था हम लोग को 2000 जो सोलह के बाद जो जेटेट का परीक्षा नहीं हुआ है और जिसके कारण इतने सारे छात्र हम लोग प्रभावित हो रहे हैं राज्य में, उसको लेकर बात हम लोग करने गए थे। शिक्षा मंत्री वही पुरानी बातों को अभी फिर से दोहरा रहे हैं। पहले वो कन्विंस हुए थे, लेकिन आज वो दूसरी तरीके से बातों को कर रहे थे। वो बोल रहे हैं कि अगर हम CTET लागू करेंगे तो बाहरी बच्चे आ जाएंगे, लेकिन जब मैंने उनसे कहा कि 2016 में जब जेटेट हुआ था उस टाइम भी ऐसा कोई नियम नहीं था कि बाहरी बच्चे इसमें नहीं आएंगे, तो साफ साफ मैंने डॉक्यूमेंट्स लेके भी दिखाया, पहले भी दिखाया था और उस टाइम वो इससे मान गए थे कि हाँ बाहरी है, लेकिन हम आज दिखाने के बाद बाद भी कि अगर उसमें बाहरी है तो उसको कैसे ले रहे हैं फिर, और बत्तीस उन्नीस सौ बत्तीस नियम आज आप लगाने जा रहे हैं तो उसके बाद ही बाहरी छटेगा और झारखंडी बच्चे आ पाएंगे, तो उसको भी वो नहीं मान रहे थे। और इसके अलावा मैंने एक रूल दिखाया उनको कि किस प्रकार से जो है झारखंड में हर साल जेटेट का परीक्षा आयोजन होना चाहिए। 2019 में रूल बना था, वो रूल भी दिखाया था, लेकिन शिक्षा मंत्री सर हमारे लिए बहुत ज़्यादा हम लोग को जो है आसान भी नहीं दिखे और वो बोल रहे हैं कि हम लोग आज जो है विशेष सत्र के लिए ज़्यादा ये हैं, उसके बाद आपसे बातचीत करेंगे, यही बात हुआ। इसके इसके बाद हम लोग उनको ये भी रूल दिखाया 2000 हम लोग जैसे नियमावली है उसमें भी साफ साफ लिखा हुआ है कि टेंथ और ट्वेल्थ झारखंड से होना चाहिए, तो हम लोग डिमांड उन्हीं लोग का किए हैं जो झारखंडी CTET पास हैं। तो इसके बावजूद भी शिक्षा मंत्री हम लोग के बातों को नहीं सुन रहे हैं, जिसके लिए हम लोग आगामी दिनों में उलगुलान के लिए फिर बाध्य हो जाएंगे।
जी। अगर हम बात करें शिक्षा मंत्री की तो शिक्षा मंत्री लगातार कहते नजर आते हैं कि झारखंड में झारखंडियों को ही नौकरी मिलेगी, जो झारखंडी होंगे खतियानी होंगे। आज खतियान के आधार पर 1932 खतियान लागू यहाँ पर पास किया जाना, उसके बाद सेंट्रल जाएगा भले ही ये विधेयक। क्या कुछ कहिएगा, जहां सरकार पूरी तरीके से प्रतिबद्ध है कि 1932 खतियान लोगों को मिलना चाहिए, तो वहीं दूसरी ओर आप लोगों को साइडलाइन कहीं ना कहीं किया जा रहा है।
देखिए, हम सभी जितने भी हैं यहाँ पे 1932 जो खतियान है इसका हम लोग समर्थन करते हैं और साथ ही साथ सरकार जितने भी दस्तावेज की मांग करता है जो कि एक शिक्षक बनने के लिए चाहिए, खतियान हो या टेन प्लस और टेन ट्वेल्व भी झारखंड से होना चाहिए, ये सब हम लोग सब कुछ रखते हैं। लेकिन उसके बाद भी सरकार का कहना है कि 2016 के पहले जो भी पास किए हैं जेटेट, सिर्फ और सिर्फ वही झारखंडी है, बाकी 16 के बाद जितने 22 तक है कोई झारखंडी है ही नहीं।
तो 2016 के भी कुछ प्रमाण आप लोगों ने हमारे चैनल को दिखाया था कि उसमें कई सारे बाहरी हैं और वो कॉपी, एक कॉपी जो है पिछली बार आप लोगों ने शिक्षा मंत्री को दिखाया था, उसको लेकर के क्या कुछ कहा उन्होंने?
जी जी बिल्कुल। और उन्होंने उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, उसको मानने के लिए वो तैयार भी नहीं, देखने के बाद भी नहीं मानते हैं, तो ऐसी स्थिति में हमें निराशा मतलब कि हाथ लगती है।
तो देख सकते हैं यहाँ पर सभी अभ्यर्थी कहीं ना कहीं निराश है शिक्षा मंत्री के इस पहलू से और हम लोग यहाँ पर और जो लोग हैं उनसे भी बातचीत करेंगे। क्या कुछ कहिएगा, चूँकि आप लोग भी अंदर मौजूद थे, दो तरफ दो बातें नजर आ रही हैं। शिक्षा मंत्री उन्नीस सौ बत्तीस खतियान की भी मांग कर रहे हैं और दूसरी ओर झारखंडियों को नौ, नौकरी भी नहीं मिल पा रही है।
हम लोग हम ये यही कहना चाह रहे हैं कि जो झारखंडी CTET है, आप उन्हें ही अलाउ कीजिए। ये नहीं कह रहे हैं कि आप पूरे सेंट्रल का अलाउ कीजिए। जो झारखंडी CTET जो पास किया हुआ है उन्हें ही अलाउ कीजिए। जो खतियानी है, जो यहाँ का निवासी है, उन्हें ही आप लागू कीजिए। हम हम लोग दसवीं बारहवीं यहीं से किए हैं और खतियान आधारित हम लोग यहाँ के निवासी हैं, तो फिर क्यों नहीं शिक्षा मंत्री ये मान रहे हैं कि तो वो क्यों मानते हैं कि हम लोग बाहरी हैं? कैसे मानते हैं कि हम लोग बाहरी हैं, जबकि 2016 जेटेट में भी बहुत सारे बाहरी हैं। अब उन आप बोल रहे हैं कि हम सिर्फ जेटेट वाले को ही लेंगे, तो क्यों आप उसमें मारी ये उसमें भी तो बहुत सारे बाहरी हैं। क्या वो आप लोग आपके मौसा फूफा हैं जो आप चाह रहे हैं कि हम उसी का पहले लेंगे तब आपके बा, बाद में लेंगे? क्यों? समानता का अधिकार ये है हम लोग का और हम ये हक लेके रहेंगे।
जिस तरीके से पिछले दिनों जेटेट के अभ्यर्थी जो है वो भी इनके समर्थन में उतरे थे 2016 के कि ज़रूर मिलना चाहिए, चूँकि अब क्या कुछ तैयारी करिएगा, क्योंकि क्या लग रहा है आप लोग अब कोर्ट की ओर रुख करिएगा, जो छब्बीस हज़ार शिक्षकों की बहाली होने का जो ऐलान है वो होने जा रहा है, उसको लेकर के कोर्ट जाइएगा या फिर कुछ अन्य तैयारियां आप लोगों की है?
जी हाँ, हम लोग कोर्ट तो जाएंगे। सबसे पहले तो आज हम लोग शिक्षा मंत्री के आवास में आए। आने के बाद शिक्षा मंत्री से बहुत अच्छे से बात को रखने का कोशिश किए। सारा प्रमाण पत्र हम लोग दिखाएं कि सर हम लोग नौकरी नहीं मांग रहे हैं, हम लोग जस्ट अभी जो आप बाहरी निकाल रहे हैं इसमें CTET को मान्यता दीजिए। आप जब से सरकार में आए हैं आप जेटेट लिए ही नहीं है। 2016 के बाद से कोई जेटेट नहीं हुआ है। हम लोग दो लाख रुपया खर्च करके बीएड किए हैं। अब बीएड करने के बाद हम लोग टेट नहीं होने के चलते ना ही हम लोग प्राइवेट स्कूल में जा पा रहे हैं और ना ही सरकारी स्कूल में जो बाहरी आने वाला है इसमें हम लोग शामिल करने पा रहे हैं।
जी।
तो शिक्षा मंत्री को हम लोग बहुत अच्छे से समझाने का कोशिश किए, बताएं, सारा प्रमाण पत्र दिखाएं कि सर बस एक बार मौका दीजिए, लेकिन शिक्षा मंत्री एक भी हमारे बात को नहीं सुने। हमको ये समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या चाहते हैं, क्या उनका मन में है। 2016 और 2013 उन्हीं को सिर्फ देना चाह रहे हैं और बाकी CTET को बोल रहे हैं कि आप लोग तो झारखंडी है ही नहीं है, जबकि हम लोग दिखा रहे हैं प्रमाण पत्र कि सर हम लोग झारखंडी है, उन्नीस सौ बत्तीस खतियान है, हम लोग आपको वोट दिए हैं। अब आर्टिकल 16 और 14 में बताया गया है कि सबको समान अवसर मिलना चाहिए, लेकिन क्यों नहीं दे रहे हैं?
जी।
हम लोग शिक्षा मंत्री जो महामहिम है, शिक्षा विभाग का सबसे उच्च पद में जो होते हैं उन्हीं से हम लोग बात किए कि सर बस एक बार मौका दिया जाए हम लोग को इस बहाली में।
मौके की गुहार यहाँ पे सभी शिक्षक जो हैं, CTET अभ्यर्थी जो हैं वो लगा रहे हैं, मगर एक बार फिर से कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि इनकी मांगे यहाँ पर नहीं सुनी जा रही हैं। शिक्षा मंत्री ने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि जितने भी CTET अभ्यर्थी हैं वो बाहरी हैं, जबकि इन्होंने जेटेट 2016 के जो अभ्यर्थी हैं जो कि पास किए हैं उनके भी रिजल्ट शिक्षा मंत्री को दिखाएं और हमारे चैनल पर भी उन्होंने दिखाया था इन सभी अभ्यर्थियों ने कि इसमें बाहरी कई सारे अभ्यर्थी मौजूद हैं। तो उसके बाद भी सारी चीज़ों को शिक्षा मंत्री कहीं ना कहीं दरकिनार करते हुए नज़र आ रहे हैं। इन सारी चीज़ों को यहाँ पर देखा जा रहा है और कहीं ना कहीं अब कहा जा सकता है कि ये देखना होगा कि जहाँ एक तरफ झारखंड में 1932 खतियान को यहाँ पर लागू किया जाएगा, वहीं दूसरी ओर झारखंडी खतियानी जो अभ्यर्थी हैं वो कहीं ना कहीं सभी नियुक्ति से वंचित हो जाएंगे। इसी के साथ देखते रहिए live लगातार। Ranchi से मैं पूजा, नमस्कार।